exit poll में क्या कुछ पाया है, लोगों की क्या राय रही है, लोग किस दल को, किस गठबंधन को आगे बढ़ता हुआ देख रहे हैं उनकी राय में, यह हम आपको बता रहे हैं इस डेटा के माध्यम से। और लगातार हमारे साथ खास मेहमान जो हैं वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उनके पास चलते हैं और उनसे भी बातचीत करते हैं। अजय जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, वत्स साहब भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, रुपेश जी भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। वत्स साहब, तीन सौ सत्तर वोटों की बात कही गई थी हर बूथ पर, ये लक्ष्य रखा गया था। क्या आपको नजर आ रहा है ये जो अनुमान देखने को मिल रहा है, इसमें आपको लग रहा है कि bjp वो करने में कामयाब हो गई?
मुझे तो शत प्रतिशत इसमें सच्चाई नज़र आ रही है कि जिस तरीके से ऑल ओवर इंडिया का आपने सर्वे किया और कम एक लाख लोगों के लगभग आपने सर्वे किया है, पंचानवे हज़ार और एक लाख में कोई ज़्यादा का अंतर नहीं है, तो मुझे लगता है कि समवेयर क्लोज टू रियलिटी है ये जो आपके प्रेडिक्शंस हैं।
जी, हम्म
और जो हम लोगों का अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है जिन राज्यों में, कुछ राज्यों को छोड़कर साउथ के, तो उसमें भी लगभग यही प्रेडिक्शन हम लोगों की भी थी जो आपके चैनल पे दिखाया जा रहा है। तो I think आपका ये जो पोल प्रेडिक्शन है it is very close to reality, मतलब सच्चाई के बहुत नज़दीक है। उस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी और एन डी ए को प्रचंड बहुमत तीन सौ सत्तर के पार भी ये चले जाएं तो इसमें कोई संशय नहीं होगा, मेरा अपना ऐसा मानना है।
संशय नहीं होगा, आपका ऐसा मानना है। लेकिन खड़गे साहब तो कह रहे हैं कि उनको भी दो सौ नब्बे से पंचानवे सीटों का उनका खुद का आकलन है, अनुमान है।
देखिए, वो तो अभी मेरे साथ सुबह दिन भर से बहुत शाम से ही पोल प्रेडिक्शन आना चालू हुआ है, तो मैं विभिन्न चैनलों पर जो डिबेट करता रहा तो ये congress के और सपा के ये सब के जो लोग थे वो लोग अभी भी इस बात पर अड़े हुए हैं कि चार तारीख को कोई जादुई जिन निकलेगा और उनकी सरकार बन जाएगी।
हम्म हम्म
तो खैर वो तो जिसकी जमानत भी जब्त होती है पुनीत जी,
हम्म हम्म
रिजल्ट से पहले वो कहता है मैं दो लाख से जीत रहा हूँ।
हम्म
तो ये तो एक अपने को तसल्ली देने वाली बात है, वो तसल्ली दे रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि जिस तरीके का ये वातावरण बन बन रहा है, चार तारीख को उनको विधवा विलाप के अलावा कोई दूसरा विकल्प नहीं होगा।
हम्म
उनके सारे प्रोडिक्शन धरे के धरे रह जाएंगे और एक मातम छा जाएगा उनके अंदर।
ठीक है। हम्म
हो सकता है उनके अंदर से टूट फूट भी होने लगे एक दूसरे को ब्लेम गेम में कि तुम्हारे कारण ये हो गया तो तुम्हारे कारण ये हो गया।
हम्म
तो ऑल is not well, मतलब इन इंडिया गठबंधन अगर इनका इतना ही एकजुटता रहती तो एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के तहत ये चुनाव लड़ते तो देश के लोगों के समझ में कुछ बातें आती।
हम्म कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की कमी देखी गई। रुपेश जी।
जी देखिए मुनीष जी, जिस प्रकार से भाजपा दस सालों में देश की बागडोर संभाली और उसके बाद इनका जो घोषणा पत्र, संकल्प पत्र बोलते हैं, उसको देखेंगे तो मोदी जी के फोटो एल्बम के अलावा कुछ नहीं रहा। वो दस साल सरकार में रहने के बाद ग्यारह करोड़ प्लस, दस करोड़ प्लस, माने एग्जैक्ट आंकड़े देने में भी भाजपा में अनभिज्ञता रही, अज्ञानता रही। और जिस प्रकार से बार बार ये बोलते हैं चुनाव के समय में, ये किसी राजनीतिक दल के व्यक्ति को दबाव में या प्रलोभन देकर के या कोई अवसरवादी व्यक्ति इनके भाजपा में शामिल होता है तो इनकी योजना, नीति और जो कार्यक्रम है उससे कोई प्रभावित होकर नहीं गया, वो अपने व्यक्तिगत स्वार्थों से गया है। और जिस प्रकार से देश में देश की जनता ने महंगाई देखी है, देश की जनता ने बेरोजगारी देखी है, और उसके बाद उसके बाद
ये जब आप कहते हैं स्वार्थों की वजह से, अगर कोई व्यक्तिगत स्वार्थों की वजह से गया है, जब ये congress आरोप लगाती है, तो क्या ये नहीं माना जाना चाहिए कि जब तक वो congress में था अपने व्यक्तिगत स्वार्थों की वजह से था?
देखिए, congress पार्टी जनता की सेवा के लिए हमेशा तत्पर रही है, देश सेवा के लिए कार्य करती है। और ये भाजपा के लोग congress को व्यक्तिवादी पार्टी का आरोप लगाते हैं। इनके देखिए, अब की बार मोदी सरकार, भाजपा और भाजपा के, के जो नेता हैं जे पी नड्डा जी हैं, आर एस एस के बारे में क्या बोले, आर एस एस के आदरणीय मोहन भागवत जी ने क्या बोला, ये चुनाव में पूरी तरह से दिखा है। अभी भाजपा अपने नीति सिद्धांतों से पृथक होकर के व्यक्तिवादी पार्टी हो गई है। अमित शाह जी, मोदी जी और जे पी नड्डा जी, तीनों के जो बातें देखेंगे तो तीनों के बातों में पर्याप्त विरोधाभासी कथन है, विरोधाभासी दावे हैं। ऐसी स्थिति में और धारा तीन सौ सत्तर की बात करते हैं, बूथों में तीन सौ सत्तर की बात करते हैं, लगभग बारह सौ मतदाताओं का एक बूथ होता है और उसमें तीन सौ सत्तर की बात करके भाजपा सिर्फ और सिर्फ अपनी हताशा और दस साल की जो निकम्मेपन है, जो निष्क्रियता रही है और देश की जनताओं के जो परेशानी दी है, उसके अलावा सिर्फ बहकावे के अलावा, भ्रम में डालने के अलावा इनके पास कोई नहीं रहा।
हम्म
सिर्फ धर्म के नाम पे राजनीति करे, लेकिन भगवान राम के नाम पे राजनीति करने का इन्होंने प्रयास किया था, मंदिर के नाम पे राजनीति करने का प्रयास किया था, उसको भी देश की जनता ने इस चुनाव में नकार दिया। और भाजपा का लगातार प्रत्येक चरण में मुद्दों से भटकना और मुद्दों से गुमराह होना, ये उनके प्रमाणित है।
लेकिन उत्तर प्रदेश में तो अड़सठ से इकहत्तर सीटें मिलने जा रही हैं, ऐसा अनुमान है।
निश्चित रूप से मैं फिर से कहूंगा, आदरणीय वत्स जी हैं, आपके प्रमुख चैनल है, सभी के अपने अपने आकलन होते हैं, लेकिन जिस प्रकार से congress ने आम जनता के बीच जाकर के काम किया है, जिस प्रकार से जनता का प्रतिसाद congress पार्टी को मिला है, तो निश्चित रूप से हम आम जनता से मिले हुए जना जनता से प्यार दुलार और जो जन समर्थन मिला है, उसके दम पे हम बोल रहे हैं कि इंडिया गठबंधन की सरकार निश्चित रूप से देश में बनेगी।
ठीक है, अभी भी आपको पूरी उम्मीद है, उम्मीद का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए। बड़े बूढ़े बुजुर्ग जो हैं वो भी कह गए हैं। आ, हमारे साथ लगातार मेहमान जो हैं वो जुड़े हुए हैं। वत्स साहब, ये उम्मीद का दामन जो है नहीं छोड़ना चाहिए, उम्मीद का उम्मीद पर अब भी कायम है। मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की अब मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं, समझना चाह रहा हूं। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में दो मुख्य दल ही होते हैं, bjp और congress. मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ की सीटें कुल मिलाकर हो जाती हैं चालीस। छत्तीसगढ़ से भी ऐसी ही खबर आ रही है जो मध्य प्रदेश से आ रही है। छत्तीसगढ़ की नौ से ग्यारह बताई जा रही है एन डी ए के पक्ष में, ये आकलन है, और मध्य प्रदेश में छब्बीस से उनतीस बताई जा रही है। ये क्या बता रहा है वत्स साहब, आप सुन पा रहे हैं?
हाँ, मैं आप जरा एक बार फिर से रिपीट कर दीजिए प्लीज।
मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में कोई बदलाव देखने को नहीं मिल रहा है। अभी बीते दिनों rahul gandhi लगातार सोशल मीडिया पर एक्टिव थे और सोशल मीडिया पर जब वो चर्चा कर रहे थे, खास तौर पर अखिलेश यादव से चर्चा कर रहे थे या तेज प्रताप से चर्चा कर रहे थे, तब उन्होंने ये बात कही थी कि हमको उम्मीद है बिहार से, उत्तर प्रदेश से और भी कुछ राज्यों का उन्होंने गिनाया था, लेकिन मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ को उन्होंने छुआ नहीं था और मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ से यही कुछ एग्जिट पोल में भी निकलकर सामने आ रहा है। ये क्या बता रहा है?
नहीं, वो सही है। देखिए, जिस तरीके से प्रचंड बहुमत इतने दिनों के शिवराज सिंह चौहान के शासन के बाद एंटी इनकम्बेंसी को धत्ता बताते हुए जिस तरीके से प्रचंड बहुमत देने का काम विधानसभा में वहाँ की लोग आवाम जनता ने किया था, उससे ये जो आपके प्रेडिक्शंस हैं ये उससे काफ़ी मेल खाते हैं कि अगर उस ढंग का उन्हों उनको विश्वास है। उस समय भी नरेंद्र मोदी ही कमान संभाले हुए थे कैंपेनिंग की, और उनकी गारंटी के ऊपर ही लोगों ने इस तरीके का प्रचंड बहुमत देकर वहां पर मोहन यादव की सरकार बनाने का काम किया। तो ये प्रेडिक्शन उसके तहत अनुरूप है और कमोबेश मध्य प्रदेश से ही गाइड होता है छत्तीसगढ़ भी। तो छत्तीसगढ़ में भी जिस तरीके का प्रेडिक्शन आया है वो भी अनुरूप ही आया है।
हम्म,
जिस तरीके से ये दोनों जगहों पर जो चालीस सीट में मुझे लगता है कि छत्तीस सैंतीस सीट शायद एन डी ए के खाते में जानी चाहिए,
ठीक है,
एक दो का मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये आपके जो आंकड़े हैं वो काफ़ी सटीक और सच्चाई से प्रेरित है, कहीं उसमें कोई ओवर एग्जैजरेशन वाली बात नहीं है।
हम्म हम्म ठीक है। और अगर उत्तर प्रदेश की बात की जाए तो उत्तर प्रदेश में तो खूब मेहनत की, खासतौर पर अखिलेश यादव ने और rahul gandhi ने मिलकर, दो लड़के मिलकर लड़ रहे हैं और तमाम मेहनत करते हुए सोशल मीडिया पर छाए भी रहे, लेकिन जो एग्जिट पोल है उसमें ये कुछ नजर नहीं आ रहा है। भीड़ का जिक्र था खासतौर पर कि बड़ी भीड़ उमड़ रही है, बहुत युवा उमड़ रहे हैं, बहुत लोग साथ में हैं।
देखिए पुनीत जी, आजकल नेताओं की रैली में भीड़ जुटाई जाती है, स्वेच्छा से कम आती है, अनलेस कि कोई नरेंद्र मोदी जैसा करिश्माई लीडर हो। भारतीय जनता पार्टी में भी जो भीड़ नरेंद्र मोदी के नाम पे आती है वो हमारे दूसरे नेताओं के नाम पे नहीं आती है। तो ये करिश्माई लीडर बिरले ही पैदा होते हैं। और पहले भी इन लोगों ने इकट्ठे मिलकर चुनाव लड़ा था। यूपी को साथ पसंद है, लेकिन यूपी को ये साथ पसंद नहीं आया और वहाँ के लोगों ने जिस तरीके का आपका प्रेडिक्शन बता रहा है उसके अनुरूप बासठ से इकहत्तर सीट देने का काम यूपी एनडीए सरकार, एनडीए गठबंधन को देने जा रही है।
हम्म हम्म हम्म
तो उनके उनको तो दस का इजाफा ही होने जा रहा है, वहाँ घट घटोतरी की तो बात ही नहीं हो रही है।
हम्म हम्म
देखिए, उत्तर प्रदेश ने शासन ने सपा का दौर देखा है, उसको याद करके भी वहाँ की आवाम की रूह कांप जाती है। खैर, congress तो मेरे समझ से पिछले पच्चीस तीस साल से शायद वहाँ शासन में नहीं रही है, इसलिए congress का तो कोई उनको ऐसा याद नहीं होगा, जो बड़े बुजुर्ग होंगे उनको ही याद होगा कि congress के शासन में क्या हालत थी।
हम्म हम्म
लेकिन नौजवानों के समय में तो मैं मेरे जो अपना नॉलेज है कि पच्चीस तीस साल से तो वहाँ congress की कोई सरकार किसी भी रूप में नहीं रही है।
हम्म
तो इस हिसाब से उस सपा का जो उन्होंने देखा है रूप, जिस तरीके का उनके लोगों के द्वारा रिवॉल्वर टांग के और चौक चौराहे पर साइकिल का झंडा लगा के रंगदारी वसूलना, उनके रेजिम में एक पर्टिकुलर जाति के लोगों का एक वर्चस्व, मुसलमानों का रौद्र रूप, तो ये सब यूपी के लो, लोग पसंद नहीं करते हैं।
हम्म हम्म
और उन्होंने इसी सब कारणों से दोबारा से नरेंद्र मोदी की सरकार में अपना विश्वास व्यक्त किया है।
हम्म विश्वास जताया है, ठीक है। विश्वास का यह आकलन है, हम बार बार ये कह रहे हैं कि यह आकलन है, यह अनुमान है और नतीजे आने बाकी है।
हाँ, अभी तो अभी तो अभी तो हंड्रेड परसेंट आकलन है, लेकिन ये आकलन मेरे समझ से चार को इसी सच्चाई के साथ ही निकलेगा।
हाँ न हाँ ठीक है, आप कह रहे हैं इसी सच्चाई के साथ निकलेगा। मध्य प्रदेश आ, आ, की फिर से बात कर लेते हैं। अजय सिंह जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अजय जी, मध्य प्रदेश में ये कहा गया कि मध्य प्रदेश में bjp और congress, जिसका मैं जिक्र कर रहा था कि मध्य प्रदेश में एक तरफ bjp दूसरी तरफ congress, लेकिन bjp की तरफ से पार्टी ने चुनाव लड़ा, कैंडिडेट्स जो हैं उतना ज्यादा दम नहीं दिखा पाए। congress की तरफ से पार्टी ने उतना चुनाव नहीं लड़ा, कैंडिडेट्स ज्यादा दम दिखाते हुए नजर आए। क्या इस बात से इत्तेफाक रख रहे हैं आप?
देखिए पुनीत जी, मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी का संगठन एक उत्कृष्ट संगठन है जिसको देश भर में भी सबसे अच्छे संगठनों में से माना जाता है। तो इसमें तो कहीं कोई दो राय नहीं है कि भारतीय जनता पार्टी का जो संगठन था वो चुनाव में बहुत मजबूती से लड़ा और उसका लाभ चुनाव में मिलता हुआ दिखाई भी दे रहा है, जिस तरह के सर्वे रिपोर्ट और रिजल्ट्स आ रहे हैं। अब ये कहना कि उम्मीदवारों ने नहीं लड़ा, इससे मैं सहमत नहीं हूँ, क्योंकि उम्मीदवार तो भारतीय जनता पार्टी में हमेशा संगठन में जिसको दायित्व दिया जाता है, जिसको उम्मीदवार बनाया जाता है, वो पार्टी के उम्मीदों के अनुरूप चुनाव लड़ता है।
लेकिन अजय जी, खबरें तो यहां तक आई कि पहले चरण में जिस तरीके से वोटिंग परसेंटेज कम हो गया, ये इत्मीनान करके बैठ गए थे, अब की बार चार सौ पार, कार्यकर्ता इस बात का इत्मीनान करके बैठ गए थे कि हो जाएगा, हमको काम नहीं करना है।
लेकिन
बाद में कार्यकर्ताओं को सक्रिय किया गया और ये बात अगर आप इसको नकारें तो ये बात आपको याद होगी कि शिवराज सिंह चौहान के पुत्र हैं, उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं से जब चुनाव होने वाला था विदिशा में, तब अपने कार्यकर्ताओं से उससे पहले कहा था, ताकीद किया था कि ऐसा करके सोच के बैठ मत जाना, वरना पता चल रहा है कि नैया डूब गई। ये आपको याद होगा। तो ये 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 परिस्थिति भी बनी थी।
देखिए पुनीत जी पुनीत जी मध देखिए पुनीत जी, मध्य प्रदेश में पहले दो चरणों में मतदान प्रतिशत कम होने के विभिन्न कारण थे और सबसे बड़ा कारण चुनाव में congress पार्टी का पूरी तरह निष्प्रभावी होना ही था। लेकिन उसके बाद भी भाजपा संगठन ने मतदान प्रतिशत कम होने के लिए भी प्र, अपने प्रभावी कदम उठाए और जिसके परिणाम आपको तीसरे और चौथे चरण में दिखे, जहां मतदान प्रतिशत बढ़ा, जबकि congress पार्टी तो पहले चरण से लेकर चौथे चरण तक एक जैसी अवस्था में रही।
हम्म लेकिन पिछली बार को फिर भी नहीं छुपाया।
देखिए पुनीत जी, मैंने आपसे पहले ही कहा कि मतदान प्रतिशत कम होने का मुख्य कारण था कि चुनाव में किसी तरह का कंपटीशन नहीं दिख रहा था। लोगों को लग रहा था कि congress पार्टी मैदान में नहीं है, congress का मतदाता बाहर नहीं निकला है। और अब जब आप परिणाम देखेंगे तो हमारा मतदान प्रतिशत पिछली बार से बढ़ा हुआ दिखाई देगा। यहाँ तक कि अनुमान में भी हम अट्ठावन फीसदी से ऊपर निकलते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो भारतीय जनता पार्टी अपने लक्ष्य के ऊपर है और congress पार्टी जो पहले ही रसातल में थी, अब क्या कहें कौन से तल में चली गई है मध्य प्रदेश में, और congress पार्टी पूरी तरह से मैदान से बाहर थी।
हम्म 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 सीटों की बात कर लेते हैं। शून्य से लेकर तीन सीटें मध्य प्रदेश में जताई जा रही हैं।
जी
आपको कौन क्या लगता है कि ये कौन कौन सी सीटें हैं? एक छिंदवाड़ा की कड़ी टक्कर की अगर बात कर ली जाए तो एक छिंदवाड़ा हुई, दूसरी दो तीन सीटें कौन कौन सी हैं? आपको क्या लगता है कि वहां पर टफ फाइट है, bjp भले ही शायद जीत जाए, अनुमान के मुताबिक तो ये भी बताया जा रहा है कि उनतीस और अनुमान ये भी बता रहा है कि छब्बीस जीत सकती है।
देखिए पुनीत जी, इस मामले में मैं थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूँगा। मध्य प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी सभी उनतीस सीटों पर मजबूत स्थिति में और हमें विश्वास है हम उनतीस ही जीत रहे हैं, लेकिन congress पार्टी केवल दो तीन सीटों में चुनाव लड़ने की स्थिति में थी। तो ये जो जीरो से तीन सीटें दिख रही हैं, ये वो सीटें हैं जहाँ congress के नेता अपने व्यक्तिगत प्रभाव या व्यक्तिगत आधार या फिर जो भी उनका व्यक्तिगत माने, देखिए वो तो congress पार्टी, देखिए
कौन सी है? सीधी है क्या? कौन सी है? सीधी है, सतना है या मंडला है या राजगढ़ है, इनमें से कौन सी है? मंदसौर है, रतलाम है, कौन सी सीट है?
देखिए पुनीत जी, पूरा विश्वास पूरा विश्वास है हमें और ये हमारा फीडबैक जो बूथ हमारी कमेटियों से लेके पन्ना प्रमुख तक से मिलता है, उसके आधार पर हम कह रहे हैं उनतीस की उनतीस जीत रहे हैं।
छिंदवाड़ा है।
और राजगढ़ जैसी सीटें जहां दिग्विजय सिंह लड़ रहे हैं, जो पाँच पाँच छः छः लाख से चुनाव हारने वाले हैं, ऐसी सीटों का क्या नाम लिया जाए।
हम्म
लेकिन विश्वास मानिए, भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता ने अथक मेहनत की है और जनता का आशीर्वाद प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए, विकसित भारत के लिए, डबल इंजन की सरकार के लिए मिला है।
ठीक है, आप आप कह रहे हैं कि विश्वास मानिए, आप कह रहे हैं विश्वास मानिए, लेकिन खबरें तो यहां तक थी कि कार्यकर्ता नाराज हो गए क्योंकि बहुत सारे लोग जो है दूसरे दल से आ गए, तो बोले हमारी पूछ परख तो कम हो जाएगी, इनको एडजस्ट कैसे किया जाएगा।
मध्य प्रदेश की सभी उनतीस सीटें भाजपा जीत रही।
खैर, ये तो चुनावी दल है, इसके बीच चर्चा होती रहती है, इस चर्चा को भी हम जारी रखने वाले हैं। वक्त एक छोटे से ब्रेक का है, उस बाद छत्तीसगढ़ की भी बात करेंगे।